यूनियन मिनिस्टर फॉर टेक्सटाइल और श्री गिरिराज सिंह का द्रास में महत्वपूर्ण दौरा। यात्रा के दौरान भेड़ पालन विभाग ने भीमबट में एक स्थानीय पश्मीना बकरी प्रदर्शनी का किया आयोजन। सुरु घाटी में बैकयार्ड पक्षी पालन अभियान का हुआ आयोजन। कार्यक्रम में सीसीआई बाल आश्रम कारगिल के बच्चों ने लिया हिस्सा। और 21 थांगडुबुर निर्वाचन क्षेत्र उपचुनाव में 75.52% मतदान किया गया दर्ज। सभी श्रेणियों के मतदाताओं ने जिला प्रशासन के प्रति आभार किया व्यक्त। नमस्कार, बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशा सरमाल। चलिए शुरुआत करते हैं लद्दाख से जुड़ी खबरों की। आज Union Minister for Textile Shri Giriraj Singh ji का कारगिल के उपमंडल द्रास का महत्वपूर्ण दौरा रहा। उनके साथ कारगिल के यहां डीएम, एसएसपी और अन्य जिलाधिकारी भी मौजूद रहे। इस यात्रा के दौरान द्रास में भेड़ पालन विभाग ने भीमबट में एक स्थानीय पश्मीना बकरी प्रदर्शनी का आयोजन किया। श्री गिरिराज सिंह ने यहां स्थानीय समुदाय के साथ जुड़ने में व्यवहारिक दृष्टिकोण दिखाते हुए भीमबट द्रास के लोगों के साथ बातचीत की। उन्होंने शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए कारगिल युद्ध स्मारक का भी दौरा किया और गुलिस्तान न्यूज के संवाददाता मुजम्मिल जमील से खास बातचीत भी की है। देखिए जरा।
श्री गिरिराज सिंह जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनका विज़िट है, तो बिलखुसूस द्रास को लेकर आपने आज विज़िट किया सर, तो सबसे पहले आपका विज़िट का मकसद जानना चाहेंगे और लोगों से मुलाकात की, ऐसे फार फ्लंग एरियाज़ को लेकर किस तरह की आपकी प्लानिंग्स रहती हैं, तो क्या कुछ आप कहना चाहेंगे?
देखिए, स्वाभाविक है, भारत सरकार यूटी बनने के बाद ये यूटी नहीं था तो उपेक्षित था मेरे नज़रों में, लेकिन यूटी बनने के बाद हम हर सेक्टर में कुछ न कुछ काम कर रहे हैं, चाहे काउंसिल के माध्यम से हो, चाहे यूटी के माध्यम से हो। और मैं कपड़ा मंत्री हूँ, यहाँ गोट, पश्मीना, कैसे इनका पॉपुलेशन बढ़े, इनकी ब्रीड डेवलप हो, एनिमल हस्बेंड्री के साथ मिलकर के, और शीप में भी मेरिनो शीप को कैसे हम यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा ला सकें।
सर, 99 से पहले काफ़ी लाइव स्टॉक हुआ करता था सर, लेकिन 99 के बाद जो है लाइव स्टॉक काफ़ी ख़त्म हुआ है, तो इसके लिए आपकी किस तरह की कोशिशें रहेंगी कि इस लाइव स्टॉक को फिर एक बार यहाँ पे ज़िंदा किया जाए ताकि लोगों को इसका काफ़ी बेनिफिट मिल जाए?
99 के पहले यहाँ टूरिस्ट नहीं आते थे, आज टूरिस्ट आ रहे हैं। ये समय की मांग होती है, जैसे जैसे समय बदलता है वैसे वैसे लोगों के रोजगार के अवसर भी बदलते हैं।
राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह के पांचवें दिन वन्यजीव संरक्षण प्रभाग कारगिल ने आज सूरू घाटी में बैकयार्ड में पक्षियों की देखभाल और सफाई अभियान का यहां आयोजन किया है। कार्यक्रम में सीसीआई बाल आश्रम कारगिल के बच्चों ने हिस्सा लिया। एक वन्यजीव प्रतिनिधि ने यहां आप देखिए विभिन्न प्रजातियों और उनकी आदतों और बैकयार्ड में पक्षियों के माध्यम से आवासों को संरक्षित करने के महत्व के बारे में बातचीत की और प्रतिनिधि ने यहाँ आप देखिए प्रकृति से जुड़ने, वन्यजीव के महत्व के बारे में जानने के अवसर पर जोर दिया। तो चुनाव प्राधिकरण कारगिल ने आज 21 थंगबोटूर यहां LAHDC निर्वाचन क्षेत्र कारगिल का उपचुनाव सुचारू रूप से आयोजित किया, जिसमें 75.52% मतदान दर्ज किया गया। चुनाव के सुचारू संचालन के लिए SSP Kargil Shri Ram R, अतिरिक्त निर्वाचन अधिकारी सुहेल अहमद, SSP मुजीबुर रहमान ये ASP हैं और उनके साथ ही ACR उपचुनाव अधिकारी मोहम्मद शरीफ और उनके साथ ही जिला प्रशासन और लद्दाख पुलिस के अन्य अधिकारी निर्वाचन क्षेत्र में ड्यूटी पर मौजूद रहे। सभी श्रेणियों के मतदाताओं ने जिला प्रशासन के प्रति आभार व्यक्त किया। KBR हवाई अड्डे पर कई धार्मिक संगठनों और स्थानीय लोगों द्वारा भव्य स्वागत के बीच में दिल्ली चलो पदयात्रा के स्वयंसेवक शनिवार को लेह पहुंचो लद्दाख बौद्ध एसोसिएशन के उपाध्यक्ष और साथ ही यहां रिंगजिन डोरजे ने यात्रियों की सुरक्षित वापसी पर संतोष व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि हमारे नेताओं ने गृह मंत्रालय को ज्ञापन सौंपा और उन्हें उम्मीद है कि अगले 7 से 8 दिनों के भीतर गृह मंत्रालय स्तर पर चर्चा फिर से शुरू होगी। लद्दाख बौद्ध संघ के अध्यक्ष श्री डोरजे लाखरुक ने ही दिल्ली चलो पदयात्रा और सोनम वांगचुक के संबंध में एक महत्वपूर्ण संवाददाता सम्मेलन को भी संबोधित किया।
कुर्बानी सालते रंगोत माचवा तो खचिक तरुंग इन्नौ ngata।
अभी हाल में जो 1 सितंबर को लद्दाख से एपेक्स बॉडी और KDA के चार डिमांड को लेके सोनम वांगचुक के नेतृत्व में यहाँ से जो पद यात्रा किया था, वो 2 अक्टूबर को दिल्ली में बहुत धूमधाम से वहाँ पर उसका एंड हुआ। और उसमें हमें गवर्नमेंट ने ये वचन दिया कि बहुत जल्दी 15 दिन के अंदर लद्दाख के लीडर्स को फिर दोबारा दिल्ली में होम मिनिस्ट्री में हमारे चार चार डिमांड को, को डिस्कस करने के लिए बुलाने का उन्होंने जो वचन दिया, उसको हम वेलकम करते हैं। और साथ में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जो रास्ते में लोगों ने जो हमारे पाद यात्रियों को जो रिसेप्शन दिया और जो उनका रहने का, खाने का इंतज़ाम किया हर एक जगह, यहाँ से लेके दिल्ली तक, उन सब लोगों को मैं एपेक्स बॉडी की तरफ से थैंक्स बोलना चाहूँगा। लेकिन अभी हमें सोनम वांगचुक को ये शक है कि 15 दिन के अंदर अंदर Government of India हमें हमारे लद्दाख के लीडर्स को बुलाएंगे, वादा तो किया है, लेकिन वो उसको इंश्योर करने के लिए दिल्ली में अनशन पर बैठना चाहते हैं, 28 दिन के अनशन पर। लेकिन हमें बताया गया कि जंतर मंतर पर इतने दिन के लिए बैठने का उन्हें परमिशन नहीं मिला है और शायद एक दिन से ज़्यादा वहाँ कंटिन्यूसली नहीं बैठ सकते हैं। तो इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं कि कोई सोसाइटी या कोई ऐसा जगह उनको दिल्ली में मिले जहाँ पर वो अनशन के लिए बैठ सके। अगर अनशन पर बैठने का और कहीं जगह नहीं मिला तो अभी वो लद्दाख भवन में जो, जो कि चाणक्यपुरी में है, वहाँ पर वो अनशन पर बैठना चाहते हैं। हमें उम्मीद है कि एडमिनिस्ट्रेशन उनको वहाँ पर अनशन पर बैठने का इजाज़त देंगे। अगर उनको वहाँ पर बैठने का इजाज़त नहीं होता है तो उनको या गिरफ्तार किया जाता है, तो शायद लद्दाख में, जो कि यहाँ बहुत आजकल अभी भी टूरिस्ट सीज़न चल रहा है, बहुत शांति है लद्दाख के हर एक हिस्से में, और हम नहीं चाहते हैं कि जो लद्दाख का शांति का जो माहौल है उसमें कोई खलल आए, उसमें कोई गड़बड़ हो। तो इसलिए हम एडमिनिस्ट्रेशन से, दिल्ली पुलिस से और Government of India से ये चाहेंगे कि उनको अनशन करने दिया जाए। नहीं तो अगर लद्दाख में जो ना चाहते हुए अगर हालात ख़राब होता है तो वो हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि ऐसी हालत हो। इसलिए हम भारत सरकार से एक तो ये रिक्वेस्ट करते हैं कि लद्दाख के लीडर्स को 15 दिन के अंदर अंदर अगर टॉक्स के लिए बुलाते हैं तो सोनम वांगचुक को दिल्ली में अनशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर वो नहीं होता है तो उसके प्रोटेस्ट में अगर वो अनशन पर बैठता है तो उनको बैठने दिया जाए, नहीं तो फिर लद्दाख में अगर हालात ख़राब होता है, लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम होता है, तो फिर इसलिए हम इसलिए उनको, गवर्नमेंट को ये बोलना चाहेंगे कि ऐसा होने नहीं देना चाहिए गवर्नमेंट।
वो अपने पीसफुल तरीके से अपना एक हंगर स्ट्राइक रख रहे हैं। तो मेरे मेरे भी यही एक अपील रहेगा, क्योंकि देखिए दिल्ली में कुछ उनके साथ ज़्यादती होता है तो उसका जो कुछ यहाँ पे इश्यूज जो है फिर यहाँ पे रेज़ होता है। तो हम यही Government of India से यही अपील करेंगे, जल्द से जल्द एमएचए, हमारे जो लीडर्स को बुलाया जाए, लद्दाख के जो 4 पॉइंट एजेंडा।
तो हथकरघा विभाग कारगिल ने समर्थ योजना के तहत हैंडलूम हैंड डायर में ही प्रशिक्षण का उद्घाटन किया। इस प्रोग्राम का उद्देश्य टेक्सटाइल सेक्टर को बढ़ावा देना और इस सेक्टर के साथ जुड़े लोगों को ट्रेनिंग प्रदान करना था। एलएएचडीसी कारगिल के ही मुख्य कार्यकारी पार्षद डॉक्टर मोहम्मद जाफर अखून ने आज रणनीतिक परियोजना की चल रही जो प्रगति है उसका आंकलन करने के लिए नीलागढ़ बालटाल में पश्चिम पोर्टल और जोजिला सुरंग के पूर्वी पोर्टल का दौरा किया, जिसमें यहां टीम लीडर मोहम्मद यूसुफ और अराई टनल, हबीबुल्ला जोजिला टनल प्रोजेक्ट के ही वरिष्ठ प्रबंधक और सैयद बुरहान और जोजिला टनल टीम के ही अन्य सदस्य यात्रा के दौरान सीईसी के साथ मौजूद रहे। दूसरा मोहम्मद इकबाल मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट लेह के ही यहाँ एलडीसी जो ग्राउंड है वहां पर संपन्न हुआ है, जिसमें शेलकर टीम ने एवेंजर्स क्रिकेट क्लब पर 4 विकेट से ही रोमांचक जीत हासिल की है। एक महीने तक चले इस टूर्नामेंट में 32 टीमों ने भाग लिया और फाइनल मैच में पार्षद चुचोट मिर्जा हुसैन मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित रहे। चलिए, बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।